नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college geography department Kannauj, आपका स्वागत करते हैं अपने YouTube channel geography with Prem में। दोस्तों, तात्कालिक भौगोलिक मुद्दे के अंतर्गत आज हम बात करेंगे आपसे Project Chita के बारे में। ठीक है, आपको याद रखना है दोस्तों कि ये प्रोजेक्ट टाइगर नहीं है। टाइगर का मतलब आपका बाघ होता है। ठीक है, यहाँ पे ये आपका Project Chita है। चीता को हम पैंथर बोलते हैं इंग्लिश में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं कि ये चर्चा में क्यों है। तो दोस्तों, हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री, या आप कह सकते हो केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव जी ने कहा है कि Project Chita के दो साल चुनौतीपूर्ण रहे, जिसमें कई बाधाएँ थीं, जैसे कि आवास समायोजन, जंगल में शावकों का अस्तित्व और सुनिश्चित करना। शावक का मतलब होता है दोस्तों, जो चीता के बच्चे होते हैं उन्हें हम शावक बोलते हैं। दोस्तों, यहाँ पे बता दिया जाए कि केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना Project Chita ने सफलतापूर्वक दो वर्ष पूरे कर लिए हैं। यह परियोजना विश्व स्तर पर अग्रणी प्रयास है जो लुप्त हो चुकी वन्यजीव आबादी और पारिस्थितिक तंत्र को सफलतापूर्वक बहाल करने की आशा का प्रतीक है। ठीक है, अब देख लेते हैं Project Chita के बारे में। दोस्तों, जो Project Chita है उसकी जो शुरुआत हुई थी वो 17 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर हुई थी। ठीक है, तो कब शुरू हुई थी? 17 सितंबर 2022 में प्रारंभ हुई थी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिवस के अवसर पर। यह भारत में विलुप्त हो चुके चीते की प्रजाति को पुनः स्थापित करने का एक प्रयास है, यानी कि पहले समाप्त हो चुके हैं जो चीते, उन्हें विलुप्त भी घोषित कर दिया गया है और विलुप्त घोषित किया गया था इन्हें उन्नीस सौ बावन में। तो एक ऐसा प्रयास है कि फिर से उन्हें भारत में पुनः बहाल किया जाए। यह परियोजना भारत सरकार और नमीबिया सरकार, नमीबिया दोस्तों एक दक्षिण अफ्रीका, सॉरी अफ्रीका महाद्वीप का देश है। ठीक है, भारत सरकार और नमी-, नमीबिया सरकार के बीच एक समझौते के तहत शुरू की गई है।
इसका जो मुख्य उद्देश्य है वह है भारत के पारिस्थितिक तंत्र में चीते को फिर से शामिल करना और उसकी संख्या में वृद्धि करना। अब तक मध्य प्रदेश के Kuno national park, Kuno national park कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कूनो नेशनल पार्क में 20 चीते लाए गए हैं, जिसमें से 2022 में यानी सितंबर 2022 में नमीबिया से 8 चीते लाए गए थे और फरवरी 2023 में दक्षिण अफ्रीका से 12 चीते लाए गए थे। टोटल कितने हो गए? 20। इस समय अगर दोस्तों हम भारत में कुल नेशनल पार्क की बात करें तो भारत में कुल नेशनल पार्क इस समय 106 हैं, ठीक है। और ये 106 जो नेशनल पार्क हैं, इनका जो कुल क्षेत्रफल है वह है चवालीस हज़ार चार सौ दो वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और ये जो भारत के संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्रफल है उसके 1.35% को घेरे हुए हैं। दोस्तों इस चित्र के माध्यम से कुछ नेशनल पार्क आपको दिखाने की कोशिश की गई है, इसे आप देख सकते हैं। जैसे हेमिस नेशनल पार्क आपका लद्दाख में है, किश्तवाड़ जम्मू कश्मीर में है, great Himalayan national park Himachal Pradesh, ठीक है, वैली ऑफ फ्लावर यानी फ्लावर की घाटी उत्तराखंड में है, कॉर्बेट नेशनल पार्क भी आपका उत्तराखंड में है, ठीक है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में केवल एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है दुधवा। राजस्थान में बात करें तो डेजर्ट नेशनल पार्क भी आपका राजस्थान में है। इसके अलावा सारिस्का, रणथंभौर ये नेशनल पार्क आपके राजस्थान में है। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो Shivpuri, Van Vihar, Bhopal zoo, Bandhavgarh national park, Kanha national park, Pench national park और सतपुड़ा नेशनल पार्क जैसे ये मध्य प्रदेश में। यहाँ पर दोस्तों प्रमुख प्रमुख नेशनल पार्क आपको दिखाए दिखाए जा रहे हैं, पूरे के पूरे 106 नहीं दिखाए जा रहे, ठीक है। इन्हें आप अपनी कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हैं, राज्य के हिसाब से आप कर सकते हैं। गुजरात में देश देखें तो छोटा यानी कच्छ का रण, ये भी आपका नेशनल पार्क गुजरात में है। गिर नेशनल पार्क, इसके अलावा वेलावदर नेशनल पार्क भी आपका गुजरात में ही है। वंसदा, वंसदा नेशनल पार्क भी आपका गुजरात में है। महाराष्ट्र की बात करें तो संजय गांधी नेशनल पार्क आपका महाराष्ट्र में है। इसके अलावा मोलन नेशनल पार्क भी आपका महाराष्ट्र में है। कर्नाटक की बात करें तो डांडेली नेशनल पार्क कर्नाटक है और नागरहोल नेशनल पार्क आपका कर्नाटक में है। बांदीपुर नेशनल पार्क भी कर्नाटक में है। बंदरघट्टा सफारी ये भी आपका कर्नाटक में है।
केरल में बात करें तो साइलेंट वैली यानी साइलेंट घाटी आपकी केरल में है। इसके अलावा इंदिरा गांधी नेशनल पार्क भी आपका केरल में। दोस्तों, संजय गांधी नेशनल पार्क महाराष्ट्र में है और इंदिरा गांधी नेशनल पार्क केरल में है। तमिलनाडु की बात करें तो गुंडी नेशनल पार्क आपका तमिलनाडु में है, ठीक है। तेलंगाना की बात करें तो इक्ष्वाका इक्ष्वाका नेशनल पार्क आपका तेलंगाना में है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो कनकार घाटी नेशनल पार्क छत्तीसगढ़, ठीक है। और इंद्रावती नेशनल पार्क भी आपका छत्तीसगढ़ में ही है। इसके अलावा उत्तर पूर्वी भारत में देखें तो कंचनजंगा नेशनल पार्क सिक्किम है, नामदफा अरुणाचल प्रदेश में है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है, ठीक है। और इसके अलावा सिरोही नेशनल पार्क मणिपुर और केबुल लामजाओ नेशनल पार्क आपका मणिपुर में है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। आगे देखते हैं। इसके अलावा दोस्तों अंडमान निकोबार में भी दो हैं, एक सैडल पीक नेशनल पार्क और एक आपका बट्टन नेशनल पार्क आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। आगे देखते हैं। भारत आने के बाद से आठ वयस्क चीते, अभी आपको बताया गया कि बीस टोटल लाए गए थे, नमीबिया से आठ और दक्षिण अफ्रीका से बारह, ठीक है। तो भारत आने के बाद आठ वयस्क चीते, जिसमें से तीन तो मादा और पाँच नर शामिल थे, उनकी मृत्यु हो गई। भारत में सत्रह शावकों का जन्म हुआ है, जिनमें से बारह जीवित हैं, जिससे कूनो में शावकों सहित चीतों की कुल संख्या चौबीस हो गई है। वर्तमान में सभी चीतों को बाड़ों में रखा जाता है। यह अनुमान लगाया गया है कि छोड़े गए चीते की संख्या लगभग पंद्रह वर्षों में कूनो राष्ट्रीय उद्यान की वहन क्षमता तक पहुँच जाएगी। यानी कहने का मतलब है कि कूनो राष्ट्रीय उद्यान में कितने चीते वहन कर सकता है, यानी रख सकता है, उतनी पहुँच जाएगी लगभग पंद्रह वर्षों में। और तीस से चालीस वर्षों में कूनो के व्यापक परिदृश्य की वहन क्षमता तक पहुँच जाएगी। अब देख लेते हैं कि चीतों की मृत्यु का कारण क्या है। तो विशेषज्ञों के अनुसार शिकार के दौरान अंतर प्रजाति झगड़े, यानी आपसी झगड़े, यानी कि एक चीता जब किसी शिकार पर हमला करता है, उसी समय दूसरा चीता भी शिकार पर हमला करता है, तो इस हमले में भी इनकी मृत्यु हो रही है। दूसरा है बीमारियाँ, तीसरा है आपका छोटे चोटें, यानी चोट लग जाना, चोटें संभावित कारण हो सकते हैं। इसके अलावा जानवरों द्वारा हमला करना, यानी दूसरे जानवर इन चीतों पर हमला करते हैं। हीट स्ट्रोक भी संभावित कारण हो सकता है।
इसके अलावा रेडियो कॉलर के कारण होने वाला संभावित संक्रमण भी इनकी मृत्यु के लिए जिम्मेदार माना जाता है। विशेषज्ञों ने तर्क दिया है कि जानवरों को ट्रैक करने और उनकी निगरानी करने के लिए, जानवरों को ट्रैक और उनकी निगरानी करने के लिए जो उपयोग किए जाने वाली वाने किए जाने वाले रेडियो कॉलर हैं, उनके कारण त्वचा में संक्रमण होता है। इसके परिणाम स्वरूप चीतों के शरीर में कीड़े लग जाते हैं, लग गए हैं और सेप्टिसीमिया सेप्टिसीमिया एक प्रकार की रक्त संक्रमण, एक प्रकार का रक्त संक्रमण हो गया है, जिससे इनकी मृत्यु हो रही है। चीतों के आवास के लिए कूनो राष्ट्रीय उद्यान ही क्यों चुना गया है? तो मध्य प्रदेश में कूनो राष्ट्रीय उद्यान अपने आवास और पर्याप्त शिकार आधार के कारण चीतों के आवास के लिए सबसे उपयुक्त है। यानी कि इन चीतों के शिकार के लिए पर्याप्त जीव उपलब्ध हैं वहाँ पर। इसके अलावा कूनो राष्ट्रीय उद्यान देश के उन कुछ वन्य जीव स्थलों में से एक है जहाँ इस क्षेत्र या इसके आसपास कोई मानव बस्तियाँ नहीं हैं। ठीक है, यानी खाने की भी सुविधा है और आसपास कोई मानव बस्ती भी नहीं है, इसलिए इस राष्ट्रीय उद्यान को चुना गया है। आगे की राय में अगर बात करें हम तो चीतों के एक नए समूह को अधिकारी अफ्रीका से गांधी सागर वन्य जीव अभ्यारण्य में लाने के प्रयास में तेजी ला रहे हैं, जो भारत में उनका दूसरा घर होगा। गुजरात में बन्नी घास के मैदान, ये भी आपको याद रखना है, बन्नी घास के मैदान कहाँ है आपके? गुजरात में है। एक संरक्षण प्रजनन केंद्र भी स्थापित किया जाएगा। साथ ही सरकार का अगला लक्ष्य मध्य प्रदेश के नीमच और मंदसौर के प्रादेशिक प्रभावों के प्रभागों के साथ साथ राजस्थान के भैंस रोर रोरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य और चित्तौड़गढ़ में एक बड़ा चीता आवास स्थापित करना भी इसका प्रमुख लक्ष्य रहेगा। ठीक है, कुछ और जानकारी देख लेते हैं दोस्तों चीते के बारे में। तो चीते का जो सामान्य नाम है वो एशियाई चीता है। वैज्ञानिक नाम देखें अगर तो एसिनोनिक्स जुबेटस इसका वैज्ञानिक नाम है। एसिनोनिक्स जुबेटस जुबेटस ये एशियाई चीता है और एसिनोटिक्स जुबेटस वेनाटिकस ये अफ्रीकी चीता का वैज्ञानिक नाम है। विशेषताओं की बात करें, चीते की अगर विशेषताएँ देखें तो विश्व का सबसे तेज दौड़ने वाला स्तनधारी प्राणी आपका चीता ही है। चीते अपनी क्षमता के बजाय गति के लिए जाने जाते हैं। जब ये अपने शिकार का पीछा करते हैं तो यह केवल 200 से 300 मीटर के लिए एक मिनट से कम अवधि का होता है, यानी एक मिनट से कम समय में दो से दो सौ से तीन सौ मीटर ये दौड़ लगा लेते हैं। शेर, लकड़बग्घे और तेंदुए जैसे अन्य शक्तिशाली शिकारियों से प्रतिस्पर्धा से बचने के लिए चीते मुख्य रूप से दिन के दौरान ही शिकार करते हैं। अफ्रीका चीता बनाम एशियाई चीता। तो अफ्रीका, अफ्रीकी जो चीते होते हैं वो हल्के भूरे सुनहरे रंग का, रंग की त्वचा और जबकि एशियाई चीते से मोटी चेहरों पर धब्बों और रेखाओं की प्रधानता, यानी एशियाई चीते से मोटी त्वचा होती है इनकी, ठीक है, और हल्के भूरे और सुनहरे रंग की त्वचा होती है। चेहरों पर धब्बों और रेखाओं की प्रधानता है। पूरे अफ्रीका महाद्वीप में ये पाए जाते हैं, ठीक है। आई यू सी एन, ठीक है, I U C N red list में स्थित है ये, यानी कि आई यू सी एन एक रेड लिस्ट जारी करती है, उसमें इन चीतों को सुभेद्य यानी वल्नरेबल में रखा गया है। वहीं अगर एशियाई चीतों की बात करें तो अफ्रीकी चीतों से थोड़ा छोटे होते हैं, हल्के पीले रंग की त्वचा होती है, शरीर के नीचे विशेष रूप से पेट पर अधिक बाल होते हैं, केवल ईरान में पाए जाते हैं, यानी एशियाई चीते किस देश में हैं तो केवल और केवल ईरान में है। देश द्वारा यह दावा किया जाता है कि अब यहाँ केवल बारह चीते ही बचे हैं, यानी ईरान में तो हैं एशियाई चीते, वहाँ पर भी केवल बारह चीते ही बचे हैं। वर्ष उन्नीस सौ बावन में एशियाई चीता को आधिकारिक रूप से भारत से विलुप्त घोषित कर दिया गया था। I U C N red list में अगर स्थिति देखें तो घोर संकटग्रस्त, यानी भारत में ये जो चीता है घोर संकटग्रस्त यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्थिति में है। भारत में चीतों का पुनर्वास तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एन टी सी ए की उन्नीसवीं बैठक में एम ओ ई एफ यानी कि ministry of environment forest and climate change द्वारा भारत में चीता पुनर्वास के लिए कार्य योजना जारी की गई थी। कब? 2022 में जनवरी में। इसी तरह की एक कार्य योजना सर्वप्रथम 2009 में भी प्रस्तावित की गई थी। सितंबर 2022 में नमीबिया से आठ चीतों को भारत में पुनर्वास हेतु लाया गया था। इन आठ चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो पालपुर राष्ट्रीय उद्यान में स्थानांतरित किया गया था। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक। आज हमने आपसे बात की Project Chita के बारे में कि यह चर्चा में क्यों है, चर्चा में क्योंकि दो साल इसके पूरे हुए हैं, कब प्रारंभ हुआ था ये भी आपको बताया। इसके अलावा किस नेशनल पार्क में लाए गए थे और किस देश से कितने और कब लाए गए चीते, ये भी आपको बताया। भारत में कुल नेशनल पार्क कितने हैं ये भी बताया और इस चित्र के माध्यम से हमने कुछ प्रमुख नेशनल पार्कों को भी देखा। इसके अलावा भारत में चीतों की मृत्यु के पीछे कारण क्या है ये भी जाना और चीतों के आवास के लिए कूनो राष्ट्रीय उद्यान ही क्यों चुना गया ये भी जाना आपसे। और इसके बाद हमने आगे की राय की बात की और इसके बाद चीते के प्रमुख कुछ विशेषताओं के बारे में भी चर्चा आपसे की। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तक। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।